हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टो मैं चैनल मम्ता की चन्यरनाट जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि मैंने अभी अपने गाउं की वीडियो लाई हुई थी और मैंने उस वीडियो में कहा था कि फ्रेंड मैं पार्ट बन और पार्ट वीडियो बनाऊंगी पार्ट वन में होगा मेरे गाउं की वीडियो जो मेरे गाउं का है मेरे घर में जो भी है गायव है सारा कुछ तो पार्ट वन मैंने बना दिया है और आपने नहीं देखा होगा तो प्लिस देख लेना जन्दी से जाके और आज मैं ला रही हूँ part 2 जिसमें होगा मेरा पक्का घर मैंने उस वीडियो में खहा था part 1 मेरा कच्चा घर होगा part 2 मेरा पक्का घर होगा तो बस मैं आप लोग को अपना घर दिखाने वाली हूँ अगर आपको पसंद आती ही मेरी आज की वीडियो आज का ये व्लोग तो प्लिस लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना बिलकूल भी न भूलेगा और सेयर जरूर कीजिएगा फिर फ्रैंट साथ फैमिली के साथ तो चली वीडियो स्टाट करते हैं और आज मैं आपको अपना घर दिखाने वाली हूँ तो चली वीडियो स्टाट करते हैं और ये हैं में गेट तो चली अभी हम लोग इंटर करते हैं अपने घर में और आपको आगे का मैं रोम स्वगेरा सारा कुछ दिखाती हूँ अंदर जाके तो आज ये फ्रेंड आप लोग भी मेरे साथ ही साथ तो आप देख पा रहे होंगे यह है यहाँ पर समलों गाडिया वागेरा रखते हैं और सबसे फर्स्ट में ये देखिए अभी मैं इंटर करूंगी यहां यह सबसे पहला वाला जो रोम है वो गेज्ट रोम है यहाँ म बेड लगा दिया हुए हमने यहां और आप देख पा रहे होंगे इसी रूम से लगा हुआ इधर आपको गेट दिख रहा होगा यह इस्टोर रूम है फ्रेंट्स यहां जो भी हमारे आप लोग को तो पता है ना मैं गौह से हूं तो धान्वागेर हमारे घर होते हैं तो दाल और यही है एक बेड रूम यहां मेरे विवा साथ का बेटा जो हमारे घरी रहता है तो हो यहां रहता है तो उसी का रूम है तो यह देखे परना उसका रूम कुछ ऐसा है बस year chi और कुछ हैनी और एक अलAmीरा है और दो बेड लगे हुए क्योंकि इसके मदर फादर भी मिलने आते हैं तो उनके लिए एक बेड़ लगा हुआ है यहां बगल में तो अब देख पा रहे होंगे एक टीवी है और बस कोलर ज्यादा कुछ भी समान नहीं रखा हुआ है हमनी और इतना ही है और इधर आ जाई अभी यह देखिए रूम के इधर में आपको देखाती हूँ यह हमारी गाड़िया क्या है जितने भी घाड़िया यहां सारी गाड़िया है वी क्यो τι रख और हौल है हौल में हमने रिष्झा लगत जहारे मुस्ति हैं क्योंकि बच्चों को खेलने के लिए परियाप्त जगां चीए और बच्चे बहुत से तानी कर देखा तो उसके बाद बच्चों को लगना चालो हो गया था कई बार चोड भी लगी थी करण हमने वहां बदलाव किया हमने सोफा वगेरा सारा कुछ इस रूम में सुप्ट किया और वह जगह जो हॉल है उसे हमने बिल्कुल खाली कर दिया क् और यहां के वहल बच्चों की समान होते हैं पढ़ाई करने के और सारी कुछ अब देख पारे होंगे हाल कुछ ऐसा दिखता है एक टीवी लगा दिया हमने ऊपर चोटा सा ताकि बच्चे भी टाइम पस कर सके और यह मेरा वेड्रूम आप देख पा रहे होंगे जश्ट अब बच्चे के खिलाउने से ही और आप देख पारे होंगे मेरा बावु की खिलाउने से ही और आप देख पारे होंगे इस तरह सोया हुआ है तो यह देखे फ्रेंट यह मेरा बैड्रूम है अभी मैं आप लोगों को दो से तिन रूम नहीं दिखा पाऊंगे क्योंकि वहां लोग गरेश्ट कर रहे तो उस रूम में मैं नहीं जा पाऊंगे तो फिर नहीं दिखा पाऊंगे इधर का आप देख लावय का दोनों का अलग अलग पढ़ने का वह है टेबल और कुर्सी तो दोनों अलग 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 ही पढ़ाई करते हैं और इधर आजे यह फ्रेंट इधर मेरा कीचन को बिल्कुल हमने अलग रखा हुआ है क्योंकि जब इस अब बनाओ तो फिर इसमेल पूरा घर में भर मैं गाउं गई थी फ्रेंट ज्यादा फूरा सब कुछ फैला पड़ा है क्योंकि अभी 25 दिन में बाहर रहा क्या हूं तो सारा कुछ फैला हुआ है और ज्यादा कुछ ऑर्गिनाइज नहीं कर पाई हूं तो जैसे भी आप लोग के सामने है मेरा कीचन जो है अगर आप लो आप वीडियो को वाच करने के लिए मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए बाएगा हूं